मत पिता की सेवा जो करते हैं निश्काम सदियों तक रहता अमर जग में उनका नाम ये कथा है ये कथा है शवन कुमार की मात पिता की सेवा में जिसने सारी उमर गुजार दी ये कथा है शवन कुमार की भक्त जनो आज मैं आपको पुत्र शिरो मनी शवन कुमार की कथा सुनाने जा रहा हूँ श्रवन कुमार जिसने जन्म देने वाले अपने मात पिता को ही साक्षात भगवान माना जिसने उनकी सेवा को ही अपने जीवन का धे माना जिसने मन कर्म वचन से अपने माता पिता की भगती वंदना की जिसकी हर सांस माता पिता का गुणगान करती थी अपने माता पिता की दी हुई शिक्षा को ही जिसने वेद पुरान का सार जाना उनकी आराधना साधना को ही अपने प्राणों का आरहार माना उस श्रवन कुमार का जन्म कब कहा और किसके यहा हुआ इस कथा को विस्तार पूर्वक सुनाने जा रहा हूँ सुनके कथाय मनमदुबन में सदगुण का एक पुष्प खिले अपने संग अपनी संतानों को भी इसका ज्यान मिले कभी अयोध्या में एक ब्राह्मन संग पतनी के रहता था प्रभुसिमरन के पावन सागर में वो हर पल बहता था हर एक सांस के संग गाटा था महिमा सरजनहार की ये कथा है शवन कुमार की भगतो त्रेता युक की बात है उन दिनों आयोध्या नगरी पर सूर्यवन्शी महराज दश्रत का राज्य था जैसा की सरव विदित है महराज दश्रत बहुत ही दयालू क्रिपालू और न्याय प्रिय थे उनके राज्य में राजा और प्रजा को एक समान अधिकार प्राप्त थे उसी पावन नगरी अयोध्या में शांत्वन नाम का एक ग्रहस्त ब्राह्मन अपनी पत्नी के साथ रहता था वो शांती प्रिय ब्राह्मन हर समय प्रभू भक्ति में लीन रहता कण कण में प्रभू की छवी देखा करता और उसकी पत्नी पत्नी भीती धर्म उपासक ध्यान प्रभू का धर्ती थी संगपती के पूजन अर्चन व्रतु पुवास वो करती थी नित्य नियम सैयम का डोनों विदिवत करते थे पालन पालन हार की भक्ती में ही रमा हुआ था उनका मन हर इक कण में देखा करते लीला उस करतार की ये कथा है शवन कुमार की सजनों दोनों पती पत्नि हर पल प्रभू के ध्यान में मगन रहते दुनिया का छल कपट लोब एहिंकार उन दोनों के मन को छू तक नहीं गया था उन दोनों का ये वैराग्य अनुराग देखकर वन के पंची पेड़ लटाईं पुष्प कलियां भी जैसे मंत्र मुग्द से हो उड़ते जैसे वन का सारा वाटावरन उनके संग मिलकर प्रभू नाम का उच्चारण कर रहा हो यू तो वो संतुष्ट थे घर में कमी न थी धन धान की पर जब मन को तड़ पाती थी इच्छा एक संतान की करके याद प्रभू को दोनों धन्डियां हें भरते थे कैसे चलेगा वन्ष हमारा अकसर सोचा करते थे रोग मुक्त तब काया अपनी लगती उन्हें बेकार सी ये कथा है शवन कुमार की ये कथा है शवन कुमार की यू तो उस ब्राम्भन पती पत्नी ने अपने आपको दुनिया के हर मोह से मुक्त कर लिया था लेकिन वो थे तो संसारी ही न इसी कारण हर तरह से संतुष्ट होने के बावजूद कभी कभी उन दोनों के मन में एक संतान की इच्छा जाग जाती वो दोनों सोचते प्रभू ने हमें स्वस्थ काया के साथ सब कुछ दिया है यदि एक संतान भी दे देता तो हमारे वन्ष के आगे बढ़ने का क्रम भी चलता रहता व्रिद अवस्था में हमारी वो संतान हमारी सेवा करती और देह का अंत होने पर वो बालक हमें मुखागनी देता हमारी सदगती हो जाती भक्त जनों, दोनों पती पत्नी एक दिन ऐसा ही सोच रहे थे के अचानक वहां देव रिशी नारत प्रगट हुए और उन्होंने उनसे कहा आप दोनों नैमी शारण्यवन में जाकर सिष्टी करता ब्रह्मा जी की तपस्या कीजिए उनके वर्दान से आपके यहां पुत्र अवश्य जन्म लेगा और उस पुत्र का नाम करण भी मैं ही करूँगा इतना कहकर नारत जी अंतर ध्यान हो गए उन दोनों पती पत्नी ने नारत जी को स्मर्ण करते हुए उन्हें प्रणाम किया और फिर आपस में विचार विमश करने के बाद बैटकीक पाशान खंड पे दोनों तपस्या करने लगे ओम ब्रह्माये नमो नमा इस मंत्र का जापु वो करने लगे ब्रह्म देव थे मन में उनके नैनों में चवी ब्रह्मा की तन मन के संग जप तप में तली नती उनकी आत्म भी नातों थी सुद अपनी उनको नाती खबर संसार की ये कथा हिशवण कुमार की उस नैमी शारण्यवन की सौंदर घटा स्वर्ग से किसी भी रूप में कम न थी चारों और शान्ती ही शान्ती थी इसी वन में एक शिला खंड पर बैठ कर वो ब्राम्हन पती पत्नी ब्रम्हाजी की आराध्ना करने लगे ओम ब्रम्हाय नमा ओम ब्रम्हाय नमा इस मंत्र की गून से वो पूरा परिवेश भक्ति में हो गया कोयल की कूक, हमरों की गुणजन, पुश्पों की सुगंद भी जैसे इसी मंत्र का जाब करने लगी वन में विचरते, पशु पक्षी भी हिंसा को भूल कर उन दोनों के इर्द गिर्द घेरा डाल कर हर विप्ता से उनकी रक्षा करते थे सवेपीता रहा और वो दोनों पती-पत्नी गर्मी के संग उनके तन पे सरदीवार भी करती थी आदी तूपा आते थे, बारिश बौचार भी करती थी भगवन अपने भागत जनों की कैसी परिक्षा लेते है सफल परिक्षा में जो होते उनी को भल वो देते है करके डया उन पे हैं देते मन चाहा पुपभार भी ये कथा है शवन कुमार की आखिर में उस ब्राम्हन पती पतनी की कठोर तपस्या सफल हुई और ब्रम्हाजी उनके सामने प्रगट हुए और बोले शान्तवन तुम्हारी इच्छा अवश्य पूरी होगी किन्तु एक शर्त पर और वो ये के जिस घड़ी तुम्हें पुत्र रत्न प्राप्त होगा उसी क्षण तुम दोनों की नेत्रों की जोती जाती रहेगे तुम दोनों अपनी संतान का मुख नहीं देख पाओगे भाक्त जनों ब्रम्हाजी के मुख से ऐसे वचन सुनकर वो दोनों पती-पतनी अवाक रह गए दोनों सोच में डूब गए के पुत्र प्राप्ति के बाद हम दोनों अंधे हो जाएंगे अपने बालक का मुख भी नहीं देख पाएंगे जीने का सहारा आँखों का तारा पाने के लिए आँखों को ही गवाना पड़ेगा लेकिन भक्तो धन्य है माता-पिता का दिल जो संतान के लिए पहाड से भी भारी संकट उठाने के लिए तैयार हो जाता है ब्रम्हा जी की शर्ट सुनी तो ब्राम्हन ने शर्धा से कहा पुत्रहीन कहलाने से तो नेत्रहीन होना है भला नैन हमारे ले लीजे नैनों का तारा दे दे हमें जितना बचा इस जीवन के जीने का सहारा दे दे हमें ब्रम्हा जी ने उन दोनों की पिंतिये स्विकार की ये कता है शवण कुमार की ये कता है शवण कुमार की तो सजनु समय आने पर ब्राम्हन शान्त वन की पत्नी गर्ववती हुई और एक सुंदर से बालक को जन्म दिया ब्रम्हा जी के वरदान और शर्क के अनुसार नवजात शिशु के प्रथम रुदन स्वर के साथ ही दोनों पती पत्नी की आँखों की जोती भी जाती रही संतान को देखने से पहले ही वो दोनों जन्म भर के लिए अंधे हो गए उधर नारत जी को योग माया द्वारा ये ग्यात हो गया के ब्रामण शान्तवन के यहां पुत्र हुआ है तो वचन अनुसार वो शान्तवन की कुटियां पर पहुँचे दोनों पती पत्नी ने उन्हें शर्धा पूर्वक प्रणाम किया नारत जी ने बालक की हस्त रेखाई देखी फिर मन ही मन कहने लगे बालक के सभी लक्षन ठीक है ये सदाचारी आज्याकारी और इश्वर भक के साथ साथ माता पिता का भक्त भी होगा प्रंतु युवा अवस्था में ही मृत्यों लिखी है जदी मैं ये सत्य इन दोनों नेत्रहिन पती पत्नी को बता दूँ तो ये दोनों चिंता के अथा सागर में डूब जाएंगे हो सकता है के आने वाले भावी संकट के भैसे इन दोनों के प्राण ही निकल जाएं इसलिए उनका शुब मंगल और कल्यान सोचते हुए इस कटू सत्य को छुपाते हुए नारजी बोले सुनो बत ये पुत्र तुम्हारा जग में बहुयाश पाएगा पुत्र शिरो मनिश बन कुमार के नाम से जाना जाएगा सेवा करेगा तुम दोनों की होगा त्यागी बलिदानी इसके नाम से शिक्षा लेगा कल युग का हर एक प्राणी युग युग चर्चा करेंगे इसके नेग चलन व्यवहार की ये कठा है शवण कुमार की भक्त जनो देवरिशी नारत के मुख से अपने बच्चे के प्रतिये सब सुनकर खुशी के मारे उन दोनों की आँखों से जलधारा बहने लगी मन में विचार आया काश हम अपने इस सद गुणी प्रतिभावान पुत्र को एक पल के लिए देख पाते नारत जी उनकी पीडा को समझते हुए भी मौन थे आने वाले समय में क्या होने वाला है वो जानते थे इसी लिए वो दोनों पती पत्नी को आशिरवाद देकर वहां से अंतरध्यान हो गए तो भग्तों बालक श्रमण कुमार मा की गोद में खेलता हुआ पिता के कंधे पे चड़कर इस संसार को देखता हुआ धीरे धीरे आयू की सीड़ियां चड़ने लगा अंधे माता पिता उसकी मधूर आवाज सुनकर आत्म विभोर हो जाते वो मन ही मन अपने बच्चे का काल्पनिक चहरा देखते और प्रसंद हो जाते बच्पन से ही श्रमण कुमार में सारे सद गुन प्रगट हुए सारे लक्षण ने किशरापत के उसको कुदरत ने दिये त्याग वेराग को धर के मन में ध्यान प्रभु का धरता था प्रेम भाव से मात पिता की सेवा हर पल करता था समय जबी तातों बच्पन की सीमा उसने पार की ये कथा है शवन कुमार की भगतों शवन कुमार के माता पिता ने नेत्र हीन होने के बावजूर अपने बच्चे के मन में जब तब सत्य त्याग अहिंसा प्रेम और सेवा भावना के विचार भर दिये थे और ये उसी का ही परिणाम था के शवन कुमार बच्पन से ही अपनी माता पिता की हर आग्या का श्रद्धा भाव से पालन करता वो भूले से भी कभी कोई ऐसा कारे नहीं करता जिससे उसके माता पिता का मन दुखी हो सुर्य उदे होने से काफी समय पहले ही उसकी दिन चर्या शुरू हो जाती थी श्वन कुमार प्रभू से पहले मात पिता को करता न मन हो भूजा है तु पुष्प बुलेने रोज ही जाता था मदुबन मात पिता के चर्ण वो धोकर पुष्प उन्हें करता अरपण फिर वो उनको भोग लगा कर अनजल करता स्वायम ग्रहन मात पिता में देखा करता मात पिता में देखा करता सूरत पालन हार की ये कथा है शवन कुमार की तो भक्त जनों ये थी शवन कुमार की अपने माता पिता के प्रती भक्ती भावना जन्म देने वाले माता पिता के लिए उसके मन में कितनी शड़्धा कितनी आसक्ती और कितना अनुराग था उसे शब्दों में व्यक्त करना असंभव है वाणी में इतनी शक्ती ही नहीं कि उसकी विरक्ती भक्ती का वर्लन कर सके माता पिता की सेवा ही उसके जीवन का एक मात्र धे था अपनी हर एक सांस को वो अपनी माता पिता का कर्जदार समझता था उसके रोम रोम में उनकी वंदना अर्चना ही समाई हुई थी एक दिन शवन कुमार के मात पिता के मन में इच्छा जगी सुन्दर सी बहु घर में आये वन्च चले कुछ आगे भी शान्त वन का एक मित्र था जिसको शवन ही भाता था बने जमाता शवन उसी का मन ही मन वो चाहता था पुत्री पुत्र वधू बन जाये शान्त वन के परिवार की ये कथा है शवन कुमार की शवन कुमार की पिता का एक घनिष्ट मित्र था जिसकी एक युवा सुन्दर सुशिल कन्या थी वो चाहता था उसकी पुत्री शान्त वन की ही पुत्र वधू बने शवन कुमार जैसा अच्छे संस्कार और विचार वाला युवक ही उसकी पुत्री का वर बने उस मित्र ने शवन के पिता से अपनी ये इच्छा जाहिर की शवन के माता पिता तो अच्छी सक गुणों वाली पुत्र वधू की आस लगाए बैठे ही थे अतै एक शुब महूरत में वो दोनों मित्र समधी बन गए शवन कुमार का उस सुन्दर कन्या से विवाह हो गया शवन कुमार के माता पिता धन्य हो गए पुत्र के साथ पुत्र वधू भी उन्हे बहुत ही सुशील मिली थी प्रम महूरत में वो नारे नित्रा तज जग जाती थी सास ससुर और पती की सेवा करके धर्म निभाती थी पुल्मर यादा की रेखा को पार कभी ना करती थी पति चर्णन की दूली से ही मांग सदा वो भरती थी दुनिया करती थी प्रशन सा कुस्सत वन दी नार की सजनों शान्तवन के घर में सुख शान्ति का वास्तो था ही शवन की पती ब्रता और सास ससुर की मन प्रान से सेवा करने वाली पत्नी के आज आने से वो घर स्वर्ग जैसा हो गया था भगतों समय आने पर जब शवन कुमार के माता पिता व्रिद्ध हो गए तो दोनों के मन में देश के सभी महान तीर्थों की यात्रा करने की इच्छा जागी दोनों पती पत्नी इस विशय पर वार्ता लाब करने लगे कि शवन कुमार के जन्म से पहले हम दोनों ने सोचा था के देश के सारे पावन तीर्थों की यात्रा करेंगे पर अब ने प्रहीम और व्रिद्ध होने के कारण लगता है हमारी ये इच्छा अब कभी पूरी न हो पाएगी शान्तवन अभी ये कैही रहे थे के शवन कुमार वहाँ आया और विनीत भाव से बोला पूज्य माता पिताजी आप चिंता ना करें मैं आपको आपकी इच्छा अनुसान सब तीर्थों की यात्रा करवाँगा शान्तवन जानते थे के इन तमाम तीर्थों की यात्रा कितनी कठिन है इसलिए वो शवन कुमार से बोले पेटा तुम्हारा तन है कोमल यात्रा है ये बड़ी कठिन राह में उचे परवत होंगे गुफा गंदरा सागरवन इन सक पशुओं से तुम अपनी रक्षा नहीं कर पाओगे दर है मुझको संग हमारे तुम भी तान गवाओगे खबर नहीं है तुम्हें अभी कठिनाईयों के अमबार की ये कथा है शवन कुमार की अपने पिता के मुख से ऐसे वचन सुर कर शवन कुमार बोला पिता जी आपके मन में एक इच्छा जागी है पुत्र होने के नाते उसे पूरा करना मेरा धर्म है और धर्म निभाने की राह में कितनी भी कठिनाईयां क्यों ना आए मुझे स्विकार है शान्तवन फिर बोले पुत्र तुम्हारे मन में माता पिता की सेवा करने की जो भावना है उसकी हम दोनों कदर करते है पर बेटा ये तो देखो हम कितने व्रिद्ध हो चुके हैं हम इतनी लंबी यात्रा करने के लायक नहीं रहे हम दोनों के नेत्र भी नहीं है तीर्थी यात्रा के दौरान हम भगवान के दर्शन कैसे कर पाएंगे और पुत्र इस यात्रा में तुम्हें बड़ा कश्ट उठाना पड़ेगा इस पर श्रवण कुमार बोला पिता श्री आप व्रिद्ध हो गए हैं तो क्या हुआ आपके इस पुत्र में आपकी ही शक्ति है आप नेत्र हीन है तो क्या हुआ मेरे नेत्रों द्वारा आप प् आप कहीं आशीश असंभव को संभव कर जाएगा हो आप कि सेवा से ही मेरा जन्म सफल हो पाएगा चंदन काश्ट की कामर में मैं दोनों को बिठ लाऊंगा कंधे पे लेके वो कामर कीरत सभी कराऊंगा कितना कहकर शवण कुमार ने कामर एक तैयार की ये कथा है शवण कुमार की मात पिता की सेवा में जिसने जिसने सारी उमर गुजार दी ये कथा है शवण कुमार की अपने पुत्र के मुख से ऐसे शब्द सुनकर माता पिता का रिदे गदगद हो उठा और वो पुत्र की सहायता है तो भगवान का आभार व्यक्त करने लगे लक्ष्य प्राप्ति के लिए शवण ने चंदन की लकड़ी से एक कामर तैयार की उसे खूब सजाया शवण कुमार की पत्नी ने ये सब देखा तो अपने पती के पास आकर विने पूर्वक बोली स्वामी आपकी आज्या हो तो साथ आपके आऊं मैं बाट के आपका हर एक सुक दुख पत्नी धर्म निभाओं मैं मात पिता की सेवा करूंगी आपके चर्ण दबाऊंगी निस दिन करके दर्श आपके जीवन सपल बनाऊंगी रिणी रहूंगी आपने मेरी बिंतिगर स्विकार की ये कथा है सवन कुमार की शवन कुमार ने जब अपनी पत्नी की ये बिने याचना सुनी तो वो उससे बड़े प्रेम पूर्वक बोला नहीं प्रिये तुम्हारा कुटियां में ही रहना उचित है माता पिता और मेरी अनुपस्तिती में तुम कुटियां पर आए रिशी मुनी और अथितियों की सेवा करना ताकि उनका आशिरुवाद मेरी इस तीर्थी आत्रा को सफल करने में सहायक हो श्रमन कुमार की सुलक्षणा पत्नी ने पत्ती के मुख से जब ये सुना तो उसने कोई प्रत्री रोध नहीं किया और पत्ती के कथन को आज्या मान कर उसे शिरो धार्य किया तब शमन कुमार ने माता पिता के चरणों की धुली मस्तक पर लगाई प्रभु सिम्रन किया और शुब महूर्त में मात पिता को बिठला के कंदे पे उठाया कावर को कण कण से आवाज ये आई शवण कुमार की जैहो ऐसा लगा की दसों दिशाए पुष्प लगी है बरसाने रिश्य देखा देव लोक के देव लगे सभी मुस्काने रिश्य मुनियों ने सब गुणियों ने उसकी जै जैकार की ये कथा है शवण कुमार की भक्तु तरह तरह के कष्ट उठाता शवण कुमार माता पिता को कावर में बिठाई सबसे पहले त्रिवेणी संगम पहुचा जहां पतित पावनी सकल दुख संताप शाप नाशनी गंगा यमुना सरस्वती तीनों माताई भक्तों के कष्ट हर रही है उस संगम स्थली को प्रणाम कर शवण कुमार ने कहा हे तीर्थ राज जिस तरह यहां गंगा यमुना सरस्वती का संगम चिरस्थाई है उसी तरह मेरे मन में भी माताई पिता की भक्ती सदा बसी रहे तब शवण कुमार के पिता ने उसे बताया बेटा शवण ये प्र्याग सब तीर्थों का राजा है जो लोग यहां आकर श्रधा से असनान करते हैं वो अक्षेपत को प्राप्त करते हैं इसके बाद शवण ने अपने माता पिता को प्रिवेणी में असनान करवाया फिर स्वयम भी प्रिवेणी में असनान किया जान अवस्था में फिर बेट के कहने लगा शवण का मन ओ खेमा गंगायम न सरस्वति आपको करता हूं मैं नमन पुत्र आपका अति निर्बल है आप ही देना मुझको बल आपका शुब आशीश मैं पाऊं यात्रा मेरी होवे सफल रखनी है ये लाज आपको मेरी करण पुकार की ये कथा है शवण कुमार की शवण कुमार ने त्रिवेनी के तट पर बैठकर पूरे मनोयोग के साथ गंगायमुना सरस्वति मा की आराधना की उसकी प्राथना के करण स्वर उन तीनों माताओं के कानों में पहुँचे फिर उन तीनों माताओं का प्रतिनिधित्व करती मा यमुना उसके सामने प्रगठ हुई और बोली बेटा आँखें खोलो मैं तुम्हारे सामने हूँ श्रमण कुमार ने आँखें खोल कर यमुना मा को देखा तो उन्हें प्रणाम किया इस पर यमुना मैया उससे बोली पुत्र श्रमण मैं तुम्हारी मात्र पित्र भक्ती से अती प्रसन हूँ तुम्हारी ये यात्रा सफल हुई श्रवन कुमार ने देवी को प्रणाम किया और उठा के कामर मात पिता संग फिर वो आगे बढ़ने लगा जंगल जंगल चलता रहा वो परवत परवत चड़ने लगा सर्दी गर्मी पत जड़ के संग मौसम आए तू पानी कितनी भी बाधाएं आई खार न पर कुसने मानी हर एक कश्ट को वो था समझता लीला उस करतार की ये कथा है शवन कुमार की ये कथा है शवन कुमार की भगतु इस तरह यात्रा करता हुआ शवन कुमार अपने माता पिता के संग पावन नगरी काशी पहुँचा वहाँ पहुँचने पर उसके पिता ने बताया बेटा ये काशी नगरी भगवान शंकर के त्रिशूल पर वसी है ये नगरी तीनों लोकों से अलग है इसलिए इस नगरी को स्वर्ग का द्वार कहा गया है काशी नगरी का दर्शन और बाबा विश्वनात का पूजन सब पापों को हर लेता है यहां के कणकण में शिव शिव की ध्वनी कुन जायमान होती रहती है काशी नगरी अविनाशी शिव की एक प्यारी नगरी है शिव शिव कहती यहां की धर्ती शिव मैं हो के समरी है यही पे बोले भंडारी शिव विश्वनात कहलाते है विश्व का पूरा वैभव अपने भक्तों पे बरसाते है यहां पे आके भूले प्राणी यहां पे आके भूले प्राणी फर्विपदा संसार की यह कथा है श्रवन कुमार की यह कथा है श्रवन कुमार की भक्तों भगवान श्री विश्वनात के मंदिर में मंगल आरती होने के बाद जैसे ही पुजारी आरती का धाल लेकर श्रवन कुमार के पास लाया तो श्रवन कुमार ने आरती लेने से पहले अपने माता पिता को दंडवत प्रणाम किया इस पर पुजारी ने श्रवन कुमार को डांटते हुए कहा मूर्ख भगवान विश्वनात के दर्बार में आकर उन्हें प्रणाम करने से पहले ये किस के आगे माथा जुका रहा है तब श्रमन कुमार ने नम्र होकर कहा महराज मैं तो साक्षाच्ष्री विश्वनात स्वरूप अपने पिता और जगदंबा पारवती समान अपनी माता को दंडवत कर रहा हूँ पुजारी की समझ में श्रमन कुमार की बात नहीं आई वो उसे और भी जोर जोर से भला बुरा कहने लगा लोगों की भीड़ वहाँ जमा हो गई सैयोग से स्वयम काशी नरेश भी वहाँ उपस्तित थे वो इस विवाद को सुलजाने ही लगे थे कि अचानक वहाँ भगवान श्री विश्वनात जी प्रगठ हुए और उन्होंने वहाँ उपस्तित लोगों से कहा निसंदे संसार में माता पिता की भक्ती इश्वर की भक्ती से भी बढ़कर है फिर वो श्रवन कुमार से बोले पुत्र श्रवन तुम्हारी ये यात्रा सफल हुई मेरा आशीरवाद तुम्हारे साथ है श्रवन कुमार ने विश्वनात को श्रधा से प्रणाम किया फिर से मात पिता को बिठा के कंधे पे कामर को लिया देव रिशीगन सारे उसके किस अभियान को तकते थे धन्य है ऐसा पुत्रिय कहके उसकी सराहना करते थे मात पिता के सुख में जिसने सुदबुद अपनी पिसार दी ये कथा है शवन कुमार की ये कथा है शवन कुमार की शवन कुमार अपने कंधो पर कामर उठाए चला जा रहा था कहीं किसी पत्थर से उसे ठोकर लगती तो उस डर्द को वो चुपचांप सह लेता पग में कोई काटा चुपटा तो उसकी चुभन को परदाश्ट कर लेता कावर में बैठे उसके नेत्रहीन माता पिता उसके इन कश्टों को अनुभव करते थे इसलिए वो जिद करके शमन कुमार को अस्थान अस्थान पर रुकने का आदेश देते हुए थोड़ा विश्ञाम करने के लिए कहते थे शमन कुमार उनकी आग्या का पालन करता थोड़ा विश्ञाम करने के बार वो वन उपवन से भलकंद मूल लाकर माता पिता को भोजन करवाता और फिर कावर उठा कर आगे बढ़ जाता भक्तो इस प्रकार पुत्र श्रो मनी शवन कुमार अपने माता पिता को तीठों की यात्रा कराता हुआ बद्री धाम जा पहुँचा पद्रिनात वो धाम है भक्तो जो भी यहां पे आता है रोग शोक सब मिट जाएं मन वांचित फल वो पाता है इसी धाम पे शवन कुमार भी मात पिता के संग पहुचा छूके उस पावन भूमी को फिर उसने प्रणाम किया नैन में उसके डोल उठी छवित्रि भुवन के आकार की ये कथा है शवन कुमार की बद्री नात धाम पहुचने पर शवन कुमार के पिता शवन से बोले बेटा ये पावन स्थान भगवान बद्री नारायन जो हर प्राणी का लोग पर लोग समारते हैं उनको बहुत प्रिय है ये देव भूमी है हम दोनोंने तुम्हारी सहाइटा से इस महान तीर्थ की आत्रह भी कर डाली अब तुम एक काम करो जिस तरह तुमने त्रिवेणी और काशी का पवित्र जल हमारी आँखों से लगाया था उसी तरह श्री बद्री नारायन का पामन जल भी हमारी आँखों से लगा दो पिता की आज्या सुनकर श्रवन कुमार उचे परवत शिखर पर चड़कर बद्री नारायन जी का पामन जल ले आया फिर यकायक भगवान बद्रीनात वहां प्रगठ हुए और बोले बेटा श्रवन तुम धन्य हो तुम जैसा आज्याकारी सदाशील पुत्र संसार में न कभी हुआ है न होगा तुम्हारी संपूर्ण यात्रा सफल हुई अब तुम माता पिता को वापिस ले जाओ इतना कहकर बद्री नारायन जी अंतरध्यान हो गए और सारे तीरत कर डाले ये श्रवन सोच कर धन्य हुआ मात पिता को संग लिये फिर सर्यू नदी के तड़ पहुचा कंदे पे जो कामर थी वो उसने पेड़ के नीचे रखी इतने में आवाज ये आई बेटा हम को प्यास लगी इस कथनी के पीछे क्या करनी थी उस करतार की ये कथा है शवन कुमार की भक्तो शवन कुमार के माता पिता को प्यास क्या लगनी थी वो तो काल की गती थी काल ने ही उनके मन में प्यास को जगाया था ये विधी का लेख था ये होनी ही थी जो सब करवा रही थी माता पिता की प्यास बुझाने हे तू शवन कुमार हाथ में पात्र लिए जल लेने सर्यू नदी की ओर बढ़ रहा था ठीक उसी समय राजा डश्रत अपने राजी की प्रजा को हिंसक पशूँ से बचाने के लिए उनका शिकार करने वन को निकले उनही की खोज करते करते वो सर्यू नदी की ओर बढ़े इधर शवन कुमार ने जल लेने के लिए पात्र को नदी में डुबोया पात्र में पानी भरने के साथ साथ डबडब की एक आवासी हुई राजा डश्रत ने समझा कोई हिंसक जीम सर्यू नदी में जल पी रहा है उसका वद करने के लिए उन्होंने शीकर ही शब्द भेदी बान चलाया और पवन वेग से बान वो सीधा शवन के छाती में जल लगा रिदे विदारक चीख सी उबरी शवन धर्ती में जा गीरा राजा डश्रत ने सोचा पश्व को मैंने है मार दिया तेजी से वो वहाँ पे आए दुख से माथा पीट लिया ये क्या हट्या कर डाली मैंने तो मुनी कुमार की ये कथा है शवन कुमार की ये कथा है शवन कुमार की ये कथा है शवन कुमार की राजा दश्रत में जब घायल शवन कुमार को सर्यू के तट पर पुरी तरह तड़ते हुए देखा तो वो भी अपने किये पर बिलग बिलग कर रो पड़े फिर शवन कुमार का सिर अपनी गोद में लेकर रोते हुए कहने लगी पुत्र तुम पर गलती से बाण चलाने वाला मैं ही हूँ मैं तुम्हारा अपरादी हूँ पर मुझ से ये अपराद अनजाने में हुआ है महराज को रोता देखकर शवन कुमार कराते हुए बोला महराज आपको रोना शोवा नहीं देता आपने तो गल्ती से मुझ पर बान चलाया इसलिए आप दोशी नहीं है और फिर संसार का नियम है जो पैदा हुआ है वो मृत्यू को अवश्य प्राप्त होता है मैं भाग्य शाली हूँ जब तक जीवित रहा माता पिता की सेवा करता रहा और अब मृत्यू के समय भी उनकी सेवा में ही हूँ आप कृप्या मेरा एक काम कर दीजिए उधर व्रिक्ष के नीचे मेरे बुढ़े अंधे माता पिताब प्या से बैठी है इस पात्र में जल ले जाकर उन्हें पिला दे और मेरा ये अन्तिम प्रणाम भी उन्हें कह दे इतना कहकर श्रवन कुमार चर्निद्रा में सो गया श्रवन कुमार की मौत पे भगतों दसो दिशाएं रोने लगी समय विशोक में डूब गया और चलती हवाएं रोने लगी धरती का सीना भी फटा अंबर का कले जाहिल सा गया दया शील राजा के हाथों कैसा ये अनर्थ हुआ श्रवन के संग हुई हाथ्या ममता और लाट दुलार की ये कथा है श्रवन कुमार की भगतों राजा दश्रक्त दुखी मन से जल का पात्र लेकर श्रवन कुमार के माता पिता के पास पहुचे और कामते हुए स्वर में बोले माता जी पिता जी जल पी ली जी आवाज सुनकर शांत्वन बोले बेटा तु जल ले आया बड़ी देर कर दी तुने आने में और तेरी आवाज को क्या हुआ बड़ी भारी सी लग रही है भगतों महाराज डश्रत कुछ नहीं बोल पाई कुछ पल खामोशी चाई रही आखिर मा बोल उठी तु कोई उत्तर नहीं दे रहा है बेटा पिता की आत्मा धोका खा सकती है लेकिन मा की ममता धोका नहीं खा सकती तु हमारा बेटा श्रवन कुमार नहीं है बता तु कौन है और हम मारा बेटा कहां है श्रोताओं आखिर राजा दश्रत बोलने पर मजबूर हो गए और रोते स्वर में बोले आप सत्य कह रही है माता मैं आपका बेटा श्रवन नहीं आयोध्या का राजा दश्रत हूँ आपके बेटे की मैंने भूल से हत्या कर दी है इतना सुनते ही उन दोनों नेत्रहिन व्रिधों पर मुर्चा छा गए राजा दश्रत और भी विचलित हो गए फिर वो दोनों जब थोड़ा सचेथ हुए तो राजा दश्रत ने उन दोनों को सभालते हुए उनसे जल पी लेने का अनुरोध किया तब हक्त जनो श्रमण कुमार के माता पिता बिलगते हुए कहने लगे तू हमें जल देना चाहता है न तो लाज उन दोनों ने सर्यू नदी के उस पावन जल को हाथ में लेते हुए कहा ये क्या पाप किया है हमसे पुत्र हमारा छीन लिया नेतर हीन दो प्राणियों की आखों का तारा छीन लिया पीडत मन से हम है राजन शाप तुम्हें ये देते हैं पुत्र वियोग में तुम भी तडपोगे जैसे हम तडपे हैं अन्त समय में पुत्र का मुना देखोगे एक बार भे सजनों इतना कहने के बाद उन दोनों ने अपने प्रान त्याग दी राजा दश्रत सेकडों बाणों से चल्ली हुआ जैसा दिल लिये सोच रहे थे ये कैसा विधी का विधान है दुर्भाग्य से आज मैं तीन तीन प्राणियों की हत्या का कारण बन गया फिर वो भीगे स्वर में बोले हे श्रमन कुमार के माता पिता आप दोनों का श्राप मुझे स्विकार है और सज्जनों जैसा की आप जानते हैं राजा दश्रत को इस श्राप का फल भोगना भी पड़ा भगवान राम जब चौधा वर्षों के लिए बनवास गए तो पुत्र वियोग में उन्हें तडब तडब के प्राण गवाने पड़े थे श्रोताओ माता पिता की सेवा भक्ती में पड़ी शक्ती होती है ये कथा है तो त्रेता युक की लेकिन आज भी कल युक का हर बेटा इस पर अमल करे तो उसका जीवन सफल हो जाएगा आज का बच्चा कल का होने वाला पिता है इसलिए हर बच्चे को चाहिए वो अपने माता पिता की श्रद्धा भाव से भक्ती करे सेवा करें क्योंकि समय चक्र अनुसार जब वो पिता बनेगा तो उसके बच्चे भी उसकी सेवा करेंगी और ये तो सर्व विदित है जो जैसा करता है वैसा ही भरता है भक्त जनों पुत्र शिरोमनी शवन कुमार की इस कथा को हमने सिर्फ सुनना ही नहीं है इस पर अमल भी करना है इससे ये शिक्षा भी लेनी है के हमें अपने माता पिता का मान सम्मान आदर भक्ती सदैव हर हाल में करनी चाहिए क्योंकि उनके आशिवात से ही जीवन सार्थक हो पाता है और याद रहे कर्म की धर्ती पर जो जैसा बोता है वो वैसा ही काटता है मैं ही नहीं मेरे साथ साथ समय मी ये कह रहा है तो सजनो अब मैं आपसे विदा लेता हूँ अगर ये कथा कहने में भूले से कहीं कोई तुटी रह गई हो तो उसके लिए आशा है आप मुझे ख्षमा करेंगे भक्तो शवन कुमार सा बेटा खुआ है ना आगे होगा मात पिता की सेवा में जिसने पूरा जीवन भोगा अपने मात पिता की सेवा जो मन प्राण से करते है नाम उनी का अमर है होता वो ना कभी भी मरते है उनके आगे छोटी सी है उनके आगे छोटी है हर संपदा इस संसार की ये कथा है ये कथा है शवन कुमार की मात पिता की सेवा में जिसने सारी उमर को जार दी ओ ये कथा है शवन कुमार की ये कथा है शवन कुमार की ये कथा है शवन कुमार की ये कथा है